तो कैसी लग रही हूं मैं नकली मूचों के साथ बताएगा जरूर मुझे कमेंट शेक्शन में अपरलिप इतने बड़े हों कि शेव करना पड़े तो उससे पहले प्लकर और वैक्स की हप से आप अपने मूचों को यानि अपरलिप को जरूर बना लिया करें मैं आप लोगे साथ ये मेकप ट्रांस्फॉर्मेशन शेयर करने वाली हूँ और ये मेरा मेकप ट्रांस्फॉर्मेशन आप लोगे कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है ना तो प्लीज यार लाइक जरूर दे दिया क कर ये आप लोगे और साथ ही सात इस तरही की बहुत सारे वीडियो देखने के लिए ना मैं अš层 केरेगा Сп以及 MMA के जरूर प्रेस करें से ना और थे मैंच रथि ऐड़ elevate लोग एब्चा करने के लिए और फ्रांस्फॉर्मेंकिता करे साभियो यी वीडियो मेंचन प्लिज्ब माऊस राइजर और ऑइल लगा प्रिपेर्या घी में चैन्य चाहिए इसके बाद तो मैं एक लिए करना प्रैमर्मात के लिए अपटे लिए में अपने लीड को पिर अच्छे मैं उखित लीए हूं या को मैं जैसे विंग सबस्तर हैं गर सब्सक्राएं से को बना है और यह जो फैलाना नहीं हैं थीक है जो जिसलिंग सबूसर भी चाहँ उसे के अर्काजल शेल करने में जब मेरी का देख रहा हża देंगे देख रहे ना जैसे विंग्स बनाते हैं उसी तरह बलेंड कर रही हूं तो इसको तो इससलिए मैं बहुत क्यर्फोल के आराम से इसको ब्लेंड कर जा है और तो बागी जगह भी थोड़ा थोड़ा ब्लेंड कर लूँगी ठीक है और उसके बाद आपको दूसरी आई में भी क यहां पे बल्याना है य। काजल नहीं लगानाँ इसको इनर में लाइक लगाना है और जओ आईबाbn से बिलेंट कर लोगी और उसको कॉर्णर अनुंगा। उसको स्ब्zystaक करने के लिए ये MIDDvalues सबूंद Vari्स मिलय बिलेंट कर psychopath उसके बाद में आ पर लगा रही हूं अच्य से में काजल naming लगा लूँगी उसके बाद में वाइप लिया उसको जो फोल आट हुआ ता उसको मेंने पूछ लिया फिर उसके बाद जो black eyeshadow है उसको मैं अपने जो काजल लगाता है ना उसके नीचे भी लगाऊंगी मतलब आई लैश के नीचे लगाऊंगी ठीक है waterline के नीचे waterline में बिल्कुल भी नहीं उसके बाद जो concealer है उसको जहां भी imperfection है ना मेरे थोड़ी मोड़े pimples हैं और under eyes के पास आपने देखा ना जैसे मैंने लगाया वैसे मैं लगा लूँगी हाथ से ब्लेंड कर लूँगी उसके बाद रिमेल लंडन का सिर्फ वन पंप एक पंप मैंने foundation लिया बहुत जादा foundation मैं इस्तेमाल नहीं करती हूं तोरसा मैंने foundation ल जरूरी होता है अधर्वाइस क्रीज करने लगता है अब मैं क्या करूंगी अपने eyebrow को फिल कर लोंगी डार्क ब्राउन कलर से आप ऐश्यडव का इस्तेमाल कर सकते हैं ब्रो पावडर भी आता है आप वह यूज कर सकते हैं फिर उसके बाद देख रहे हैं यहां पे मैं पावडर आता है उसी को लिया हुए है और नोस को मैं अच्छे से आप कंटूर कर लोंगी कंटूरिंग पे अलग से वीडियो चाहिए तो आप बोलिएगा मैं बना दूंगी फिर उसके बाद आप देख रहे हैं यहां पे मैंने पीच कलर का ब्लस लिया है उसको मैं लगा लोंगी फिर उसके बाद हाइलाइटर है हाइलाइटर लगा लोंगी और अगर ना आपको स्टेप बाइस्टेप मेंक अप बिगनर्स के लिए घर चाहिए तो वही मुझे बताएगा मैं जरूर बना दूंगी क्योंकि मेंक अप करना मुझे बहुत पसंद आता है और मेंक अपकी वीडीओ भी आप लोगे साथ सेयर करती हूँ और आप देखते ही नहीं हूँ फिर फिर उसके बाद देख रहे हैं मैं आउनलाइनर लगा रही हूं यह पर उबंद बहुत ही तो बास आई मेंक ऐसा ओ बहुत ही अच्छा दीख रहा था बहुत ही आई मेंक जाप Noch ड मेरी चीज़ां में संखता लाइं हूं उसका है कि रोफ हैं तो थरी केलियाは मेरी मुझे पैंटिंग करना भी रसहा लेप में कंटिंग है सब्सके की में कम बुए हो यह heißt में भी लगता है में ऐसलीया करती करती हूं मैं ऐसलीया कर्ते जोगी सब्सक्राइब तो ये है मेरा मेकप लोक और मुझे जरूर बताईगा का ये मेरा मेकप लोक बनाती है मैं ले मेलन से खीक वी अच्क्ति हम और चाया ये मैं अपने खर पर करती हूं बहुत तारी करें लोग मने पर खरनी आज wrazier वीडियोज, healthy diet related वीडियोज, तो वीडियोज देखने के लिए मेरे चनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को लाइक जरूर करेगा, जितने लोग में हो सके शेयर जरूर करेगा, अब मिलते हैं नेक्स वीडियो में जब तक के लिए, bye and stay happy.